हेलो फ्रेंड्स, आज मैं अपने kitchen में लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी सी recipe. तो आज हम अपने kitchen में बहुत ही आसानी से, बहुत ही कम खर्चे में सुपर डुपर डिलीशियस recipe बनाकर तैयार करने वाले हैं। अगर आप नॉनवेज खाना पसंद करते हैं, नॉनवेज खाने वालों के लिए तो ये बहुत ही डिलीशियस सी recipe है और बनाना भी बहुत ही आसान है, बहुत ही कम खर्चे में बहुत ही आसानी से ये recipe बनके तैयार भी होता है। तो चलिए इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. तो आज हम अपने kitchen में बनाने वाले हैं कच्चे केले की सब्जी, जो बहुत ही आसानी से बनके तैयार होगा। सबसे पहले हमें लेना है कच्चा केला। तो यहाँ पर मैंने पाँच कच्चे केले ले रखे हैं, मतलब ये आधा किलो है। चाकू की मदद से हम सारे केले के छिलके उतार लेंगे। यहाँ पर केले को हमें उबालने की ज़रूरत नहीं है, इसे हम डायरेक्ट कच्चे ही बनाने वाले हैं, मतलब छिलके उतार लेने हैं। तो यहाँ पर मैंने बहुत ही आसानी से जो है ना, ये देखिए छिलके उतर भी जाते हैं। इसके इसको छीलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बस हाँ, ये क्या होता है ना कि जब हम कच्चे केले छीलते हैं ना, थोड़ी सी उंगलियों पे काले काले से निशान पड़ जाते हैं। तो इसलिए जब भी केले को आप छीलिए ना, तो उससे पहले क्या करिए, उसे अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए। तो यहाँ पर ये देखिए, एक केला मैंने यहाँ पर छील लिया है। यहाँ पर आपको पास से भी दिखा रही हूँ कितनी आसानी से केले सारे छिल जा रहे हैं। केले जब छीलते हैं ना, तो हाथों में जहाँ जहाँ ये केले लगते हैं ना, थोड़ा सा कालापन आ जाता है। और हाँ, जब भी हमें केले छीलना है उससे पहले इसको वॉश कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने सारे केले छील लिए हैं। अब इसके हमें स्लाइस करने हैं। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप स्लाइस कैसे रखना है, मतलब गोल शेप में रखना है या थोड़े से टेढ़े है। देखिए इस तरह से हमने तिरछा कट कर लिया है, ऐसे कट कर लीजिए, या तो फिर आप इसको लंबा लंबा पतला पतला भी कट कर सकते हैं। तो मैंने इस तरह से पांचों केलों को कट कर लिया है। ये देखिए यहाँ पर अब इसे हम क्या करेंगे ना, एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको थोड़े से बड़े बर्तन में लेना है, क्योंकि हम इसमें कुछ मसाले मिक्स करने वाले हैं ताकि हम इसको आसानी से मिक्स कर सके। अब हमें क्या करना है ना, ये देखिए अब इसमें हम डाल देंगे बेसन। तो यहाँ पर देखा जाए तो चम्मच से हमने दो चम्मच ले रखा है, बड़े वाले चम्मच से दो चम्मच हमने बेसन ले रखा है। आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से कम हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डाला लाल मिर्च, तो आधा चम्मच से भी कम हमने गरम मसाला लिया है और थोड़ा सा ही डाल दिया है नमक, मतलब आधा चम्मच के करीब। अब सारी चीज़ों को पहले ऐसे मिक्स करेंगे। इसके बाद इसमें ना हम डाल देंगे एक से दो चम्मच के करीब तेल। तो यहाँ पर मैंने डालते समय यहाँ पर थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाल रखा है, आप यहाँ पर सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। डालने के बाद इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसकी एक कोटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से सारी चीज़ें ये देखिए मिक्स हो गया है। यहाँ पर हमें पानी ज़रा सा भी नहीं डालना है, ऑयल डाल के ही हमें इसे मिक्स करना है। ये देखिए हमने इसको बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। अब इसे हम रख देंगे साइड में। अब हमें बनाना है मसाले। यहाँ पर एक बड़े साइज़ का मैंने प्याज ले रखा है, ज़्यादा मसाले भी नहीं लेना है हमें। एक इंच के करीब अदरक ले रखा है, पाँच छः हरी मिर्च ले रखी है। इसके बाद मैंने ये देखी, ये जो धनिया है ना, ऊपर का डंठल वाला ही हिस्सा हम इस हिस्सा इसमें डालेंगे और ये पत्ते रख देंगे, बाद में डालेंगे। एक चम्मच मैंने ले लिया है यहाँ पर सरसों, आप कोई भी सरसों ले सकते हैं, पीली या तो काली वाली।
आधा चम्मच जीरा, एक इंच के करीब हमने डाल दिया है यहाँ पर दालचीनी, पाँच छः दाने डाल दिए हैं यहाँ पर काली मिर्च के, एक बड़ी इलायची, थोड़ा सा डालेंगे पानी और इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। पानी कम लगे तो और डाल लीजिए। गैस पे हमने रख दिया है कढ़ाई और इसमें हमने डाल दिया है सरसों का तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम उसमें क्या करेंगे ना, केले के इस तरह से सभी स्लाइस ऐसे एक के ऊपर एक नहीं डालना है, बस ऐसे जिस तरह से हम कोई चीज़ फ्राई करते हैं ना उस हिसाब से हमें इसमें डाल देना है। तो यहाँ पर ये देखिए जितना एक बार पैन में आया हुआ है ना केले, सारे मतलब कि एक बार में हमने फैला दिए हैं। अब यहाँ पर जब तक ये केले हमारे फ्राई होंगे तब तक हम क्या करेंगे ना, यहाँ पर जैसे कि इसमें डालने के लिए टमाटर, हरी धनिया कट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो टमाटर ले रखे हैं। टमाटर को कुछ इस तरह से देखिए छोटे छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अगर आप चाहे तो इसका पेस्ट भी बनाकर डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर पेस्ट नहीं बनाया है। अब टमाटर कट करने के बाद मैंने धनिया को भी एकदम बारीक बारीक एकदम कुछ इस तरह से हमने कट कर लिया है। तब तक यहाँ पर हमारे जो है ना आ, केले जो है फ्राई भी हो रहे हैं और उसको हम क्या करेंगे ना बीच बीच में पलटते भी रहेंगे, नहीं तो क्या होगा कि ये जल जाएगा। तो आज को हमने मीडियम फ्लेम पे रखा है। यहाँ पर हमारे धनिया भी कट गए हैं और केले जो है ना ये देखिए सारे स्लाइस अच्छी तरह से फ्राई हो रहे हैं। मीडियम फ्लेम पे हम इसको दोनों साइड से फ्राई कर लेंगे। बहुत ही आसानी से बहुत ही कम समय में ये फ्राई भी हो जाता है, इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है पकने में। 80 परसेंट के करीब हम यहाँ पर सारे केले को ना पका लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है कुछ इस तरह से। अब इसे हमें क्या करना है, एक प्लेट में निकाल लेना है। अगर आप चाहे तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है चिप्स की तरह। तो अब यहाँ पर हमने देखिए सारे केले निकाल लिए हैं। अब हमें क्या करना है ना, अगर कढ़ाई में आपको ज़्यादा ऑयल लग रहा है तो आप इसे निकाल लीजिए, कम है तो एक चम्मच डाल लीजिए, लेकिन यहाँ पर जितनी भी ऑयल है ना एकदम परफेक्ट है। अब इसमें मैंने आधा चम्मच के करीब डाल दिया है मेथी के दाने। मेथी के दाने से बहुत ही अच्छा सा टे, टेस्ट आता है। दो मैंने डाला है यहाँ पर तेज़पत्ता। इसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमने टमाटर कट करके डाले हैं ना, इसे हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके इसको हम भूनेंगे जब तक कि ये थोड़ा सा सॉफ्ट ना हो जाए। इससे क्या होता है, जब इसको हम ऑयल में भून लेते हैं ना तो इस वाले टमाटर का अलग ही टेस्ट आता है। अब यहीं पर मैंने डाल दिया है स्वाद अनुसार नमक, ताकि टमाटर अच्छी तरह से मतलब कि जल्दी से यहाँ पर कुक हो जाए। तो आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारी जो भी वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और वीडियो को लाइक भी कर लीजिए। यहाँ पर टमाटर हमारा जो है ना बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गया था। तो अब यहीं पे हमने जो मसाला बना के रखा है ना उसे हम डाल देंगे। थोड़ा सा मिक्सर जार को धुल के यहाँ पर पानी डाल देंगे ताकि मसाला अच्छी तरह से पके, यहाँ पर जले नहीं। अब यहीं पर हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, टेस्ट के हिसाब से लाल मिर्च, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से भी कम गरम मसाला, आधा चम्मच मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी। सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मैंने मसाला इसी हिसाब से डाला है कि ज़्यादा ना हो, थोड़े मसाले जहाँ तक देखा जाए तो आधा मसाला मैंने यहाँ पे यूज किया, आधा मसाला मैं इसको केले को कोटिंग करते समय मिक्स की हूँ। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, यहाँ पर मसाले को हम कवर करके लो टू मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे, जब तक कि मसाले में से अच्छी तरह से तेल रिलीज़ ना हो जाए। ये देखिए जैसे जैसे मसाला पकेगा इसका कलर चेंज होता जाएगा, मसाले में से जो है ना तेल ऊपर आ जाएगा। यहाँ पर क्या करना है ना, अगर आपको केले को जो है ना सिर्फ सिंपल फ्राई करना है तो आप क्या करिए, उसमें हल्का सा हल्दी और नमक लगा के भी उसको फ्राई कर सकते हैं। मैंने मसालों को दो से तीन बार चला दिया है ताकि मसाला हमारा अच्छी तरह से भुन जाए और जले भी नहीं। मसाले में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है और मसाला यहाँ पर क्या है ना हमारा भुन के बहुत ही अच्छी तरह से रेडी हो गया है। अगर आप इस तरह से Kele Ki Recipe एक बार किसी को भी बनाकर खिला देंगे ना, सच में वो तारीफ़ करते हुए नहीं थकेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए मसाला बहुत ही अच्छी तरह से भुन गया है और तेल जो है ना सारे ऊपर आ गए हैं। तो एक बार वापस से हम मसाले को चला देंगे और हमने जो केले फ्राई करके रखे हैं ना उसे हमें इसमें अब डाल देना है। डालने के बाद इसको हम मसाले में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। पहले एक मिनट के लिए हम इसको मिक्स कर देंगे। इसके बाद हमने जिस बर्तन में देखिए आ, केले की कोटिंग की थी ना, उस बर्तन को भी हमें धुल लेना क्योंकि उसमें भी बेसन और मसाले लगे हुए हैं। उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे पानी। तो आप अपने हिसाब से पानी रखिए कि आपको सब्जी में ग्रेवी कैसा चाहिए। मैं यहाँ पर सब्जी ज़्यादा ना ग्रेवी नहीं बना रही हूँ, इसमें सब्जी हमारे यहाँ पर थोड़ी सी थिक बनने वाली है। तो अब यहाँ पर हमने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। अब इसे हम कवर कर देंगे पकने के लिए। तो इसे चार से पाँच मिनट तक हमें पकाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए पहले तो आँच को हमने तेज़ रखा है। जैसे सब्जी हमारी इस तरह से पकने लगेगी ना तो हम यहाँ पर हम क्या करेंगे, आँच को एकदम लो फ्लेम पे कर देंगे। ये देखिए और सब्जी हमारी बहुत ही अच्छी तरह से पक भी गई है और इसके जो है ना जो हमने पानी डाल रखे थे थोड़े कम भी हो गए हैं। तो अब यहाँ पर मैंने गैस को बंद कर दिया है और ऊपर से डाल दिया है बारीक कटी हुई हरी धनिया। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे रेस्ट पे। रेस्ट पे रखने के बाद ना ये सब्जी और भी थिक हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने बहुत ही टेस्टी से Kele Ki Recipe बनाकर आपके साथ शेयर की है। आप भी एक बार इस तरह से इस रेसिपी को बनाइए और फुल एंजॉय करिए। अगर आपको ये Kele Ki Recipe ज़रा सी भी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना मत भूलिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.